हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टेस्ट नंबर सीरीज़। इसकी प्रीवियस जितनी भी हमारे पास वीडियोस है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पे जो है आप डायरेक्टली जाके जो है previous test series part number two, part number one, syllabus and completely आपके पास जो क्वेश्चन पैटर्न है वो सभी की सभी चीज़ें जो है आपको वहाँ पे मिल जाएगी। बाकी कोर्सेज़ के लिंक भी, यानी जैसे आपको पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं उसका लिंक भी जो है आपके पास डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ पे जाके जो है आप इन सभी चीज़ों को देख सकते हैं। आइए चलिए मेन स्क्रीन के ऊपर चलते हैं। एंड I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड VR Academy आपको रिप्रेजेंट करती है यहाँ पे special courses for regarding JBT commission, non medical TET and other HPSSC exams. तो जैसा कि आपको पता है, ज़्यादा इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं है। प्रीवियस में भी हमने आपके पास टेस्ट नंबर टू जो है वो स्टडी किया था। आज हम आपके पास स्टडी करेंगे टेस्ट नंबर थ्री। और कल जो हमने देखा था वो बेसिकली फ्रैक्शन से रिगार्डिंग टर्म्स थी। आज उन्हीं को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए कुछ एडवांस टर्म की तरफ मूव करेंगे। तो fractions, angles, complementary, supplementary and किस तरह से आपके पास सम प्रॉपर्टीज जो कि आप यूज़ करते हैं in the form of angles, उन सभी को हम मैथमेटिक्स में देखेंगे। एंड आज हम आपके लिए टोटल लेकर आए हैं यहाँ पे फिफ्टी क्वेश्चन, जिसमें आपके पास मैथ्स है, आपके पास Indian GK है, आपके पास HP GK है एंड इसमें Psychology को भी आज जो है वो इंक्लूड किया गया है। एंड आपके पास General Science जिसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड आपके पास बायो के क्वेश्चन जो है वो प्रेजेंट है, यानी एक कंप्लीट सेट जो है आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट है। जल्दी ही आपको Current Affairs से रिगार्डिंग क्वेश्चंस भी मिलना जो है वो शुरू हो जाएंगे। ओके, तो अगर आप चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये क्लास आपको डेली आठ बजे मिल जाती है एंड आप इसको बाद में भी देख सकते हैं। ये आपको VR Academy के ऑफिशियल चैनल के ऊपर जो है मिल जाएगी। इसकी जो पीडीएफ फाइल है आपके पास, पीडीएफ फाइल जो आपको VR Academy की एप्लीकेशन के अंदर मिलेगी फ्री सेक्शन में। ओके, जो VR Academy की एप्लीकेशन, उसमें आपके पास एक फ्री सेक्शन होता है जिसमें फ्री मटेरियल प्रेजेंट होता है, उसके अंदर जो है आपको ये सभी की सभी पीडीएफ फाइल जो है वो प्रेजेंट हो जाएगी। चलिए क्वेश्चंस को करते हैं। फर्स्ट मैथमेटिक्स का क्वेश्चन हमारे पास है, arrange the following in descending order. क्या कह रहा है आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करना है, यानी सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा। लेकिन यहाँ पे तो फाइंड करना काफ़ी मुश्किल है, two by nine, two by three, eight by twenty one, यानी अगर आप इसको सिंपली वे में तोड़ने लगेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, टू डिवाइडेड बाई नाइन, डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, फिर देखेंगे कि कौन सा है। नहीं तो काफ़ी लंबा मेथड है। तो आप इस मेथड से ना करके सिंपली इसका आपको क्या करना है, जो भी डिनोमिनेटर है इनको आपको इक्वल बनाना है। क्या करना है, इक्वल बनाना है, और इक्वल बनते हैं आपके पास एलसीएम से। ठीक है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल से जो आपके पास क्या होते हैं ये आपके पास इक्वल बनते हैं। और एलसीएम का मेथड कल आपको बता दिया था। इस तरह से जो है आप इनका एलसीएम जो यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। थ्री के साथ three, one and seven, again three के साथ इज़ वन, फिर आपके पास सेवन के साथ एंड आपके पास कम्प्लीटली जो है यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। Okay, seven twenty one and into sorry nine and nine into seven sixty three. तो टोटल आपके पास जिसका एलसीएम आता है वो आता है सिक्सटी थ्री, यानी आपके जो डिनोमिनेटर है वो कहाँ पे जाके एक जैसे बनेंगे सिक्सटी थ्री के ऊपर। तो बस आपको कुछ नहीं करना, टू बाई नाइन को यानी नाइन को सिक्सटी थ्री में कन्वर्ट करना है आप। तो नाइन को अगर सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम आपको यही करना है, एक ही नंबर के साथ डिवाइड भी करना है और मल्टीप्लाई भी करना है। और आपको क्या कोशिश करनी है कि ये 63 के बराबर बन जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास बन जाएगा ये चौदह बाई सिक्सटी, एक आ गया। दूसरा है आपके पास टू बाई थ्री, तो इसको अगर ट्वेंटी वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और ट्वेंटी वन के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, डिवाइड कीजिए, is equal to forty two by sixty three. Same आपके पास as it is last one में भी होगा एट बाई ट्वेंटी वन, तो ये इसी का उल्टा है ना, तो इंटू थ्री यानी चौबीस बटे तेईस, सॉरी तिरसठ, ठीक है। तो सबसे बड़ा कौन है आपके पास, दिस वन. तो ऑर्डर क्या बनेगा आपके पास, टू बाई थ्री सबसे बड़ा है, उसके बाद आपके पास चौबीस बाई तिरसठ, ठीक है, चौबीस बड़ा है ना, देखो बेस बराबर हो गई यानी सिक्सटी थ्री, फिर ऊपर वाले ही देखने हैं जो सबसे बड़े हैं, तो एट बाई ट्वेंटी वन एंड आपके पास टू बाई नाइन, तो आपके पास क्या आ जाएगा इसका ही ऑर्डर, ठीक है। कभी भी डिसेंडिंग असेंडिंग यानी इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में फ्रैक्शन को अगर मेंटेन करना हो तो उसको आप इसी मेथड से जो है आपके पास क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास find the complementary of each of the following angle. ये क्वेश्चन आप इजीली कर लोगे। मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक बेसिक आइडिया दे देता हूँ। टू टाइप के हम बेसिकली एंगल यहाँ पे देखते हैं। फर्स्ट आपके पास होता है कम्प्लीमेंट्री एंगल। क्या होता है आपके पास कम्प्लीमेंट्री एंगल, जो कि क्या कहता है कि ऐसे दो एंगल जिनका सम आपके पास 90 डिग्री हो। ओके, इसके बाद होता है आपके पास सप्लीमेंट या सप्लीमेंट्री एंगल, ठीक है, सप्लीमेंट एंगल। उसमें क्या होता है, इन दोनों का सम जो है आपके पास क्या हो जाता है 180, ठीक है। टू टाइप के एंगल जो है आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। एक और होता है आपके पास रिफ्लेक्स एंगल, तो ये रिप्रेजेंट करते हैं आपके पास 180 से अगर 360 के बीच में कोई भी एंगल आपके पास हो रहा है तो ये रिफ्लेक्स एंगल को जो है आपके पास रिप्रेजेंट करता है। जैसे आपके पास होता है ना एक्यूट एंगल, जो कि आपके पास क्या होंगे 90 से कम होंगे, ठीक है। आपके पास ऑब्ट्यूज एंगल जो कि 90 से तो ज़्यादा होते हैं लेकिन 180 से आपके पास कम होते हैं। उसी फॉर्म में आपके पास रिफ्लेक्स एंगल भी आता है जो कि 180 और 360 के बीच में जो आपके पास लाई करता है।
आई होप कि ये डायग्राम आपको यहाँ पे विजिबल हो रही होगी। हो सकता है जैसे पीडीएफ में कन्वर्ट की थोड़ी सी ब्लर हो गई। तो इस तरह से आपके पास एक डायग्राम दी गई है, इसमें एक एंगल दिया गया है ट्वेंटी। आपको पूछा गया है कि इसका कम्प्लीमेंट्री एंगल आपको फाइंड करना है। तो कम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं, जिसमें x plus y is equal to कितना होता है आपके पास 90 डिग्री। यानी अगर मान लीजिए y 20 है तो x क्या हो जाएगा 90 minus twenty is equal to seventy degree. Right answer क्या होगा आपके पास इसका 70 डिग्री। एंड नेक्स्ट है आपके पास find the supplement of each of the following angle. ठीक है, यहीं पे सिर्फ एक ही एग्जांपल है आपके लिए, दिस वन। यहाँ पे आपके पास 105। तो सप्लीमेंट क्या होते हैं, यानी अगर इसमें कोई दूसरा एंगल जुड़ेगा तो ये 180 हो जाएगा और y is equal to 180 minus one zero five, easy है, ठीक है, और this will around to 75। ठीक है, तो कभी भी यहाँ पे एमसीक्यू नहीं है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन हैं, आप इनको सॉल्व कर सकते हैं और एमसीक्यू का आप खुद भर सकते हो फिर। ठीक है, नेक्स्ट क्या कहता है, find the angle which is equal to its complement. Complement या complementary angle both are same. क्या पूछ रहे हैं आपके पास, आपको ऐसा एंगल जो है फाइंड करना है जो कि अपने कम्प्लीमेंट्री एंगल के बराबर हो। और आपको पता है अगर कम्प्लीमेंट्री एंगल ये होते हैं जो x plus y is equal to ninety degree, क्या कह रहा है, ऐसा एंगल फाइंड करना है जो कम्प्लीमेंट्री के बराबर होगा। अगर मैं अज्यूम करता हूँ कि एक एंगल x है, एक एंगल x है, दूसरा भी क्या होगा, x ही होगा, यही होगा ना। अगर एक x है तो दूसरा भी x हो, क्यों, वैल्यू बराबर है, यानी x is equal to x और x is equal to y दोनों इक्वल होंगे, तो x plus x is equal to ninety, two of x is equal to ninety, x is equal to ninety by two, ये कैंसिल हो जाएगा आपके पास, इस will equal to forty five. Forty five ही सिर्फ आपके पास एक ऐसा एंगल होता है जो कि खुद का क्या होता है, कंप्लीमेंट के बराबर होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास इन द गिवन फिगर। आपके पास यहाँ पे एक फिगर मेंशन की गई है, इसको दोबारा से बना देते हैं, हो सकता है थोड़ी आपको ब्लर दिख रही हो। इसमें क्या कहा गया है, जो एंगल वन है एंड एंगल टू जो है आपके पास दोनों क्या हैं, सप्लीमेंट्री एंगल, यानी angle one plus angle two is equal to one eighty degree है। If angle one is decreasing, क्या हो रहा है, जो इसकी वैल्यू है वो आपके पास डिक्रीज कर रही है। What change should take place in angle two. Angle two की वैल्यू क्या होगी, देखो अगर ये कम होगा तो ये तो कांस्टेंट रहेगा, 180 ही रहना चाहिए। अगर ये कम होगा तो जो एंगल टू है वो साथ में इंक्रीज होना जो है वो शुरू हो जाएगा। That both angle will remain supplementary. Clear, समझ आ गया? तभी आपके पास क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। तो क्वेश्चन का आंसर है इंक्रीजिंग, क्या होगा आपके पास, इंक्रीज। चलिए नेक्स्ट है आपके पास, can two angle be supplementary if both of them are. क्या पूछ रहा है, can two angle be supplementary if both of them are.
इक्वल, ठीक है, इक्वल कह सकते हैं हम, या तो यहाँ पे फर्स्ट है एक्यूट, तीन ऑप्शन है आपके पास। Can two angle are supplementary if both of angle are acute, both of angle are obtuse, both of angle are right angle. ठीक है, एक्यूट एंगल आपके पास यानी जो एंगल होगा वो आपके पास क्या होगा, लेस देन 90 होगा, यही कह रहा है। अब सप्लीमेंट्री में आपको पता है कि x प्लस वाई 180 होना चाहिए। मान लीजिए अगर टू एंगल ऑफ सप्लीमेंट्री, इसमें दोनों के दोनों एंगल एक्यूट एंगल हैं, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 89 तक आपके पास आ सकते हैं, 90 भी नहीं होंगे, 90 नहीं होंगे, 90 होंगे तो वो राइट एंगल, यानी कभी भी नहीं हो सकता। किसी भी सप्लीमेंट्री अगर कोई एंगल्स हैं उसमें दोनों के दोनों एंगल कभी भी एक्यूट नहीं हो सकते। एक सप्लीमेंट्री हो सकता है, एक एक्यूट हो सकता है, लेकिन दोनों कभी भी आपके पास जो है वो एक्यूट नहीं होंगे। क्या वो ऑब्ट्यूज हो सकते हैं? देखिए ऑब्ट्यूज क्या होता है, जो 90 से ज़्यादा होगा और 180 के बीच में आपके पास होगा, यानी दोनों के बीच में आएगा। It mean अगर 91 प्लस 91 भी करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, 182, तो, तो गलत हो गया। It mean इसका आंसर भी आपके पास नो ही होगा, कभी भी वो ऑब्ट्यूज नहीं हो सकते। राइट एंगल हो सकते हैं, यस, 90 प्लस 90 is equal to 180, तो वो आपके पास क्या हो सकते हैं, वो राइट एंगल हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है आपके पास, जो यहाँ पे आपको मेंशन किया गया। ओके, नेक्स्ट है आपके पास find the value of angles X Y Z in each of the following. आपके पास आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, वाई की वैल्यू निकालनी है, जेड की वैल्यू। देखो यहाँ पे क्या है 55, हमेशा याद रखिएगा जब भी कोई एंगल आपके पास इस तरह से बनते हैं, this one and this one angle always equal, this one and this one angle will always equal. ये दोनों एंगल जो है एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्वल हो जाते हैं। यहाँ पे आपके पास टर्म लगती है वर्टिकली, वर्टिकली अपोजिट एंगल। कौन सी टर्म लगती है इनमें, vertical opposite angle are always equal. Okay, and कोई भी अगर आपके पास लाइन है और दूसरी लाइन उसके ऊपर परपेंडिकुलर है आपके पास, तो 90 डिग्री का बनाएगी। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आती है आपके पास, अगर ये x है और अगर ये y है, जो x प्लस वाई होगा वो हमेशा 180 के बराबर होगा। इसको हम कहते हैं लीनियर पेयर। क्या कहते हैं इसको हम आपके पास लीनियर पेयर। लीनियर पेयर क्या कहता है कि दो एंगल का सम जो 180 होगा, यानी अगर कोई सीधी लाइन है तो इसके ऊपर कितने भी एंगल आप बना दीजिए, इन सभी के सभी एंगल का सम कितना होगा आपके पास, यानी टोटल जो है ये 180 ही होगा। ठीक है, तो देखिए according to vertical opposite angle अगर ये 55 है तो x भी तो 55 होगा। ओके, एंड ये तो वर्टिकल अपोजिट एंगल है आमने सामने, वहीं पे अगर आप इस लाइन को ले लें, ठीक है, या आप इस लाइन को ले लें, तो ये लाइन क्या है आपके पास, लीनियर पेयर है।
इसके साथ में ये एक एंगल बना हुआ है जो 55 के ऊपर है, यानी अगर ये 55 plus y is equal to 180, sorry yes 180, 180 हो जाएगा आपके पास। देन जो अंदर आपके पास एंगल बच के वो कितने होगा फिर 180 माइनस 55, यहाँ पे 10, ये 5, यहाँ पे 6, ये 2 और ये 125। तो y is equal to 125, तो according to vertically opposite angle z is also equal to 125। तो ये दोनों के दोनों जो आपके पास x था, x आपके पास है 55, y आपके पास है 125 और z भी आपके पास आ गया 5। ठीक है, आगे डायरेक्ट स्टेटमेंट से हमारे पास क्या कहता है, if two angle are complementary then the sum of their, तो देखो कम्प्लीमेंट्री एंगल होंगे तो सम कितना होगा आपके पास 90 डिग्री, कितना होगा 90 degree. If two angle are supplementary then angle is, यानी जो सम होगा उनका एंगल्स का वो 180 होगा। Two angles forming a linear pair, अभी बताया आपको लीनियर पेयर, ठीक है, अगर कोई दो एंगल जो लीनियर पेयर बनाते हैं तो वो कितने होते हैं आपस में, ये तो 1 डिग्री के होंगे या उन्हें आप क्या कहोगे सप्लीमेंट्री एंगल, ठीक है, सप्लीमेंट्री होंगे, दोनों में से कुछ भी आ सकता है, 180 या सप्लीमेंट्री, तो उनको आप सप्लीमेंट्री कहते हो, ठीक है, are supplementary. And if two adjacent angle are supplementary, क्या कह रहे हैं आपके पास, कोई भी दो एंगल जो है आपस में क्या है supplementary, they are they form a, तो वो किस चीज़ को फॉर्म करते हैं आपके पास, वो एक लीनियर पेयर को फॉर्म करते हैं, किसको, लीनियर पेयर को, ठीक है। कोई भी दो एडजेसेंट एंगल्स हैं आपके पास, आज सब देखो दिस वन दिस वन, ये और ये, इनका सम जो है अगर 180 आपके पास आ रहा सप्लीमेंट्री है तो ये लीनियर पेयर को फॉलो करेंगे, ऊपर वाली ही इक्वेशन घुमा के बताई गई है। Right answer is linear pair. Next है हमारे पास, if two line intersect at a point, this one this one, एक पॉइंट के ऊपर वर्टिकल अपोजिट एंगल दिस वन, ये क्या होते हैं ऑलवेज इक्वल होंगे आपके पास ये equal. Okay, if two line intersect at a point and if one pair of vertically opposite angle are acute angle then the other pair of vertical opposite angle are, देखो ये है आपके पास क्या कह रहा है, if two lines intersect at a point, ये कोई पॉइंट मान लो इंटरसेक्ट कर गई, one pair of vertically opposite angle are acute, अगर ये दोनों जो हैं वो एक्यूट हैं, छोटे छोटे हैं ना, तो मान लो ये 60 है, ये भी आपके पास 60 है, तो ऑटोमेटिक सी बात है अगर ये आप लीनियर पेयर इस इक्वेशन को मानोगे तो ये कितना हो जाएगा 120 और ये भी आपके पास 120, तो ये ऑब्ट्यूज हो जाएंगे, कौन से ऑब्ट्यूज, ठीक है, ये क्या हो जाएंगे आपके पास ऑब्ट्यूज, तो आपके पास राइट आंसर कौन सा है इसका, ऑब्ट्यूज, ठीक है। ये मैथमेटिक्स के क्वेश्चन थे। तो आज हमने क्या देखा मैथमेटिक्स में, जो आपके पास लीनियर पेयर हो गया, कम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री एंगल हो गए, आपके पास वर्टिकल अपोजिट एंगल क्या होते हैं, तो इनको एकदम अच्छे से जो है आप याद रखिएगा कि ये टर्म्स आपके पास क्या होती, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आपके पास।
साइंस की तरफ। In a vacuum all the electromagnetic wave है। देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है पास, electromagnetic wave are the those जो कि आपके पास किस, सॉरी, इनको ट्रैवल करने के लिए किसी भी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती, वो आपके पास वैक्यूम में भी ट्रैवल कर जाती है, ठीक है। वहीं पे जो मैकेनिकल वेव्स होती है उनको मूव करने के लिए किसी पाथ की ज़रूरत, जस्ट लाइक साउंड वेव, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कौन सी आएंगी आपके पास, गामा हो गई, ठीक है, गामा वेव आपके पास हो गई, रेडियो वेव हो गई, आपके पास माइक्रोवेव हो गई, आपकी लाइट वेव भी जो है वो एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रा देखेंगे तो आप देखोगे जो रेडियो वेव है, माइक्रोवेव है, तो रेडियो वेव की फ्रिक्वेंसी सबसे, सॉरी, जो फ्रिक्वेंसी है वो सबसे ज़्यादा, उल्टा बोल रहा हूँ मैं, जो गामा है उसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। जो गामा वेव्स है आपके पास, इनकी क्या होती है आपके पास, जो फ्रिक्वेंसी है वो मैक्सिमम होती है, एंड जो इनका लैम्डा यानी वेवलेंथ है वो आपके पास मिनिमम होता है, कम होता है। जैसे जैसे फ्रिक्वेंसी बढ़ेगी लैम्डा कम हो जाएगा। एंड इनका क्या है, लैम्डा मैक्सिमम होता है, उनकी जो फ्रिक्वेंसी है आपके पास वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है, यानी आपके पास मिनिमम हो जाती है। Just like radio wave, radio wave आपके पास यूज़ करते हैं आपके पास कम्युनिकेशन में, आईआर आपके पास हो गई, ठीक है, आईआर जो वो हीटिंग इफेक्ट आपके पास शो करती है। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की चेंज करती है वैक्यूम में? देखो, sorry, all the electro are same, same कौन सी होती है और चेंज कौन सी करती है। हमने यहाँ पे एक लैम्डा की बात की, फ्रिक्वेंसी की बात की, यानी हमने वेवलेंथ की बात की, डिफरेंट है सभी की, फ्रिक्वेंसी भी सभी की डिफरेंट है, वेलोसिटी हमने देखा ही नहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव उन्हें ही कहते हैं जो स्पीड ऑफ लाइट के साथ चलती है, यानी three into ten power eight metre per second की स्पीड से जो आपके पास चलेगी उसे आप क्या कहोगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, या स्पीड ऑफ लाइट इसको आप कहते हो। तो वेलोसिटी जो है वो सेम रहती है, बाकी सभी चीज़ें आपके पास इसकी वेरी कर जाती है। ओके, साउंड नेक्स्ट है आपके पास, साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय, तो साउंड है वो कैसे निकलती है? जब भी आपके पास कोई पार्टिकल है, आपने देखो साउंड सबसे ज़्यादा ट्रैवल किस में करती है, आपके पास यहाँ पे अगर ऑप्शन दे दे सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस, तो साउंड सबसे ज़्यादा किस में ट्रैवल करेगी, सॉलिड में, ठीक है, मैक्सिमम, और मिनिमम आपके पास गैसेस में, इसमें आपके पास मीडियम जैसे। तो सॉलिड में स्ट्रॉन्ग जाती है, क्यों? क्योंकि सॉलिड के जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं अरेंजमेंट एकदम क्लोज क्लोज होती है, उसके चलते। तो आपके पास होता क्या है, जब आप जो साउंड है वो in the form of vibration चलती है, कैसे वाइब्रेशन, वेव की फॉर्म में मूव करेगी। तो जब भी ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करते हैं तो आपके पास वो साउंड को प्रोड्यूस करते हैं। डी जो है आपके पास इसका यहाँ पे राइट आंसर है। ओके।
Water has a maximum density, basically सभी ज़ीरो ही कहते हैं, लेकिन वाटर की जो मैक्सिमम डेंसिटी है फोर डिग्री सेल्सियस के ऊपर होती है। वाटर जो है यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है एंड आपके पास ये अनएक्सेप्शनल जो है वो उसकी डेविएशन होती है, क्योंकि वाटर की जो अरेंजमेंट है वो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर में आपके पास आती है। आप देखते हैं तो कुछ इस तरह से जो है एक वाइड यानी खाली जगह जो है वाटर के जब आइस स्ट्रक्चर में वो कन्वर्ट होता है तो उसमें इस तरह से खाली जगह होती है। ये खाली जगह क्या करती है, आपने देखा होगा जैसे आइस को ग्लास में डाल दो, क्या करेगी वो, तैरेगी उसके ऊपर, और जब आइस जो है पूरी तरह से पिघल जाती है फिर भी वाटर का लेवल ऊपर नहीं जाता, क्योंकि जो खाली जगह थी सिर्फ वो ही ऊपर थी, बाकी जो आपके पास जितना उसका ओरिजिनल वॉल्यूम था वो डिप हो चुका था, ठीक है, जो उसकी ओरिजिनल डेंसिटी के बराबर था। बाकी जो एयर वाला हिस्सा था वो ऊपर था, सभी की एयर जो कंबाइन थी, जैसे वो मेल्ट होगा उस एयर वाली जगह को भर देता है, तो इसमें थोड़ा सा एक्सपेंशन चेंज हो जाता है। जिस स्टार्टिंग में जब जीरो डिग्री से फोर डिग्री तक ये चलता है तो ये क्या होता है आपके पास कॉन्ट्रैक्ट होता है। क्या होता है आपके पास कॉन्ट्रैक्ट। हीट बढ़ने के साथ साथ कोई भी लिक्विड वो एक्सपेंड होता है, लेकिन जीरो से फोर तक एक कॉन्ट्रैक्ट होता है ड्यू टू इट्स स्ट्रक्चर। जब स्ट्रक्चर टूट गया उसके बाद ये आपके पास एक्सपेंड होना शुरू हो जाता है। मैक्सिमम डेंसिटी जो आपके पास फोर डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही प्रेजेंट होती है। Okay, the instrument used to regulate temperature to particular degree is called thermostat. ठीक है, थर्मोस्टेट आपने टर्म भी सुनी होगी, या आपके पास किस चीज़ से रिगार्डिंग है, टेम्परेचर से रिगार्डिंग है, थर्मोस्टेट। नेक्स्ट है हमारे पास complete the following, one kilowatt hour, one kilowatt hour, kilowatt hour किसके यूनिट है आपके पास, अगर आप बता सकते हैं तो। देखिए किलोवाट आवर जो होता है आप कहाँ पे यूज़ करते हैं, जैसे आप अपने घरों में जो आपका मीटर होता है, ठीक है, आपको इंडिया में 50 हर्ट्ज़ जो है वो फ्रिक्वेंसी होती है अप्रॉक्सीमेटली, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाई जाती है उसको किलो किलो वाट आवर में जो है आपके पास यहाँ पे मेजर करते हैं। किसमें, किलो वाट आवर में जो है इसको मेजर करते हैं। एंड अगर आप इसको थोड़ा और ड्राइव करेंगे तो वन किलो कितना होता है, वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड मीटर में आपके पास हो जाएगा। आवर को अगर सेकंड में बदलेंगे तो सिक्सटीन टू सिक्सटी, ठीक है, हो गया आपके पास। तो इसको पूरा सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, तो टेन रेज़ टू पावर थ्री लिखिए, थ्री सिक्स डबल ज़ीरो आपके पास हो जाएगा। And this will be equal to, यहाँ से ब्रेक कर दीजिए, this equal to ten raise power three decimal three point six into ten raise to power six, ठीक है, क्योंकि मैंने कल आपको बताया था जब आप स्क्वायर्स को जो है वो सॉल्व करते हैं, यानी पावर्स को जब भी आप सॉल्व करते हैं तो आपके पास क्या होता है, इनका जो है वो सम हो जाता है। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपके पास, वन मिनट स्टूडेंट्स।
ठीक है, क्या हो जाएगा आपके पास metre per second, sorry, and this will be equal to 3.6 into ten to power six joule. Okay, work है आपके पास ये, इसको आप इस तरह से जो है वो लिख सकते हैं। क्लियर, समझ आ गया। 3.6 जूल क्या होंगे आपके पास, इसके राइट आंसर होंगे। यहाँ पे वॉट सेकंड के साथ आपके and this will be equal to 3.6 into ten to power six. तो आप ड्राइव कर सकते हैं, याद रखने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। आप ड्राइव करोगे तो साथ साथ में जो है सभी चीज़ें आपके पास यहाँ पे आ जाएगी। ओके, नेक्स्ट है आपके पास what colour does blue and yellow make. जब भी आप ब्लू और येलो कलर को मिक्स करोगे तो आपके पास किस तरह का कलर जो है बनता है। देखिए कलर कॉम्बिनेशन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। आपके पास टू टाइप के कलर होते हैं बेस, बेसिक वे में, थ्री टाइप के होते हैं, primary, secondary and tertiary. Okay, तो प्राइमरी कलर कौन से होते हैं आपके पास, R Y B, red yellow and blue. ठीक है, इनके कॉम्बिनेशन से ये बनते हैं, यानी जब ये मिलेंगे तो सेकेंडरी कलर बनेगा, एंड जब आपके पास जो है प्राइमरी और सेकेंडरी मिलेंगे तो टर्शरी बन जाएगा। डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन आ रहे हैं आपके पास। तो देखिए जब भी आपके पास ब्लू और येलो मिलता है तो आपके पास किस तरह का कलर बनेगा, चलिए आपको हम दिखाते हैं। चलो यहाँ पे तो ये पूरी जो पिक्चर है वो ख़राब हो गई है, यहाँ पे हमने पिक्चर डाली थी आपके पास, यहाँ पे इसको अरेंज किया था। ठीक है, तो ये जो थे आपके पास यहाँ पे येलो कलर था, ये जो है यहाँ पे आपके पास ब्लू कलर था, एंड आपके पास यहाँ पे एक जो है वो रेड कलर था। ठीक है, लेकिन ये ब्लैक एंड वाइट ही हो गई है सारी की सारी पिक्चर। तो चलिए कोई बात नहीं, आप एक बार इंटरनेट के ऊपर सर्च कर लीजिएगा, आपको वहाँ पे ये दिख जाएगा। अपनी तरफ से तो हमने इसको सही डाला था, कोई बात नहीं, जो पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी उसमें ये चेंज नहीं होते हैं, तो पीडीएफ फाइल में एज इट इज़ ही वो होता है, क्योंकि प्रिंट व्यू में यहाँ पे आते हैं तो ये यहाँ से चला गया। ठीक है, ऐसा तो मैंने देखा ही नहीं कि इसका कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। कोई बात नहीं, आप यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। मैं इसका आंसर आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जब भी आपके पास ब्लू एंड येलो आपके पास मिलता है तो आपके पास ग्रीन कलर बनता है। इस तरह का ग्रीन कलर की जो है आपके पास इसमें फॉर्मेशन होती है। ओके, ग्रीन कलर आपके पास यहाँ पे बन जाएगा। आप एक बार प्राइस कलर कॉम्बिनेशन सर्च कर लीजिएगा, आपको वहाँ पे मिल जाएगा ऐसा। ओके, नेक्स्ट है आपके पास when a steel ball is placed on the surface of the mercury it does not sink because. देखिए डूबने की जो प्रक्रिया आपके पास होती है वो डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करती है। किस चीज़ के ऊपर? डेंसिटी के ऊपर, यानी डेंसिटी कितनी है। जैसे पानी की डेंसिटी हम लेते हैं 1000, देखिए डेंसिटी होती क्या है, मास अपॉन वॉल्यूम। ठीक है, तो यूनिट निकल जाते हैं यहाँ से, मास केजी और वॉल्यूम क्या आपके पास यहाँ पे मीटर क्यूब इनवर्स। ठीक है।
Clear? One minute. अब क्या कहता है आपके पास, this is mass upon volume. हाँ ठीक। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, when a steel ball is placed on the surface of the mercury it does not sink. क्यों नहीं डूब रहा है? अब देखिए, जिस चीज़ की डेंसिटी कम होगी वो हमेशा तैरती है आपके पास। क्या करती है आपके पास? तैरती है। क्लियर? अब यहाँ पे जो चीज़ आपके पास तैर रही है वो क्या होगी आपके पास? Steel ball is placed on the surface of the mercury. ठीक है, मरकरी की डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा आपके पास होती है, around thirteen into ten to power three. Okay, thirteen into ten to power three. Mercury की, मरकरी जो होता है आपके पास उसकी जो डेंसिटी वो काफ़ी ज़्यादा होती है आपके पास, ठीक है। Then तो इसका राइट आंसर क्या है आपके पास? The density of the mercury is greater than that of the steel. Okay, जो मरकरी की डेंसिटी वो ज़्यादा है एज कंपेयर टू स्टील, इसीलिए जो है आपके पास क्या हो रहा है, जो स्टील बॉल है आपके पास वो मरकरी में नहीं डूबेगी। ओके, जैसे अगर आपने देखा होगा, आ, आप थर्मामीटर यूज़ करते हो, वहाँ पे भी तो मरकरी यूज़ करते हो, ठीक है। अब वहाँ पे मरकरी यूज़ क्यों करते हो? क्योंकि क्योंकि जो मरकरी आपके पास होता है उसका जो थर्मल एक्सपेंशन आपके पास होता है, ओके, जो मरकरी जो होता है उसका जो थर्मल एक्सपेंशन आपके पास होता है वो कांस्टेंट होता है एज कंपेयर टू वाटर, ठीक है। आपने 76 एम एम ऑफ मरकरी टर्म सुनी हो, ठीक है, ये होती है वन ए टी एम के ऊपर, यानी अगर वन ए टी एम प्रेशर है तो मरकरी का जो एक्सपेंशन यानी मरकरी जो होगा वो इतना ही ऊपर आएगा उस आपके पास कैपिलरी ट्यूब के अंदर। लेकिन इसी में अगर आप अगर यूज़ करोगे वाटर को तो वाटर अराउंड 10.3 मीटर ऊपर चढ़ जाएगा। कितना? क्योंकि वाटर का एक्सपेंशन ज़्यादा होता है, वाटर की डेंसिटी कितनी है? ओनली टेन टू पावर थ्री, और आपके पास जो मरकरी है उसकी है thirteen into ten to power, काफ़ी ज़्यादा है, दैट्स वाई। ओके, नेक्स्ट है आपके पास the oil use in the froth flotation process. Froth flotation process use किसके लिए करते हैं हम? सल्फेट ओर के लिए। किसके? जो आपके पास सल्फेट ओर होता है उसकी प्योरिफिकेशन के लिए जो है हम आपके पास फ्रोथ फ्लोटेशन, झाग बन जाता है पूरे के पूरे सरफेस के ऊपर, तो उसको क्या कहते हैं? Froth flotation for the sulphide ore, ठीक है। तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं आपके पास पाइन ऑयल। कौन सा ऑयल यूज़ करते हैं वहाँ पे? पाइन ऑयल जो है हम वहाँ पे यूज़ करते हैं। ओके।
नेक्स्ट है हमारे पास the mass of one Avogadro number of helium atom is. देखिए एवोगैड्रो नंबर एन के साथ रिप्रेजेंट, उस is also equal to mole, ठीक है। इसको क्या कहते हैं आपके पास मोल। जब ये मोल के बराबर है तो वन मोल की वैल्यू होती है six point zero two two into ten to power twenty three, ठीक है। तो क्या कह रहा है आपके पास six point zero two two into ten to power twenty three helium atoms हैं, एक ही बात है। तो इसका वेट कितना होता है, जो मॉलिक्यूलर वेट है, ठीक है, फोर ग्राम। कितना होगा आपके पास, फोर ग्राम। कभी भी याद रखिएगा एक हीलियम का वेट इतना नहीं होता है। एक हीलियम का कितना आएगा आपके पास, टोटल आपके पास कितने हैं और उन टोटल जो हैं, यानी जैसे मान लीजिए आपके पास कितने हैं, फोर ग्राम है, ठीक है, फोर ग्राम है आपके पास, और अगर फोर ग्राम को डिवाइड करोगे आप इस वैल्यू से, तब आपके पास क्या निकल जाएगा, वन हीलियम का वेट। काफ़ी छोटे होते हैं, इनको आप कंबाइन वे में ही स्टडी कर सकते हैं, अकेले अकेले आप इनको स्टडी नहीं कर सकते। ओके, नेक्स्ट है आपके पास the material which can be deform permanently by heating and pressure is called. देखिए ये पॉलीमर्स के एग्जाम्पल हैं। पॉलीमर में ये थर्मोस्टैटिक एंड, अ, जो थर्मोसेट है एंड थर्मोप्लास्टिक है, ये दोनों के दोनों पॉलीमर की फॉर्म है, तो ये तो होंगे नहीं। केमिकल कंपाउंड कोई भी हो सकता है, सिर्फ इन दोनों में से एक आंसर होगा। देखिए तो थर्मोप्लास्टिक है, ये क्या होता है आपके, जैसे आप किसी प्लास्टिक को गर्म करते हो तो क्या होता है, नरम हो जाता है, हीट लॉस करेगा तो वो सख्त हो जाएगा आपके पास, ठीक है। अगेन गर्म करोगे, अगेन वो आपके पास नरम हो जाएगा, फिर से सख्त हो जाएगा। लेकिन जो आपके पास थर्मोसेट या थर्मोसेटिंग पॉलीमर होते हैं बेसिकली, ये थर्मोसेट थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स, तो इसको एक बार हार्ड कर देंगे तो दोबारा से आपके पास नरम नहीं होता है, जस्ट लाइक मेलेमाइन, मेलेमाइन, ठीक है, एसफैट, ये दोनों के दोनों जो है एज if जो आपके पास, अ, फायर फाइटर होते हैं उनके क्लोथ्स बनाने में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो दोनों क्या होते हैं आपके पास एक थर्मोसेटिंग पॉलीमर होते हैं। एक बार तो भी तो आग में नहीं जलेंगे, फर्क नहीं पड़ेगा इनको आग में, ठीक है। बी आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास the gas used in the manufacture of vanaspati from vegetable oil, जो बस-, वनस्पति घी आपके पास बनता है और वेजिटेबल से, तो उसमें किस तरह की गैस का यूज़ किया जाता है, तो वहाँ पे हाइड्रोजनेशन प्रोसेस आपके पास अक्कर होती है in the presence of hydrogen. A जो है आपके पास इसका राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास the graphite rod in the nuclear reactor. आपको पता है ग्रेफाइट का यूज़ किया जाता है वहाँ पे, ठीक है, वो as a control rod work करती है। कंट्रोल रॉड में ग्रेफाइट हो गया, कैडमियम हो गया, सॉरी ग्रेफाइट हो गया, आपके पास D two O heavy water, इनका यूज़ किया जाता है। क्यों किया जाता है? आपके पास जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स होते हैं उनको वो आपके पास थर्मल न्यूट्रॉन्स में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी convert fast moving neutron into thermal neutron, उनको वो स्लो डाउन करते हैं उनके प्रोसेस को। तो डी जो है आपके पास इसका राइट आंसर हो। ओके, आपके लिए आज क्वेश्चंस को हमने बड़ा बड़ा कर दिया है। कल काफ़ी क्वेरीज आ रही थी कि काफ़ी छोटे हो गए थे। ये पीडीएफ फाइल अगर आप देखोगे तो सेम एज इट इज़ जो प्रीवियस था, प्रीवियस जो हमने पढ़ा था आपके पास, ये बाहर कल वाले क्वेश्चन थे हमारे पास सभी। तो ये जो क्वेश्चन थे ये देखो थोड़े छोटे थे, डार्क नहीं किए थे, इसलिए आज जितने भी क्वेश्चन हैं सभी को हमने आपके पास डार्क कर दिया है ताकि वो आपको डिटेल में दिख जाए। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेंटी वन, क्या कहता है, बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता था? आपको पता है जो बौद्ध जितने भी होते थे उनका जो मेन मकसद था वो शुद्धता, यानी आत्मा की शुद्धता के ऊपर जो वो ज़्यादा ध्यान देते थे, ठीक है। लेकिन इनमें से एक संप्रदाय ऐसा भी था जो मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखता। कौन सा था आपके पास? हीनयान संप्रदाय। कौन सा? हीनयान। ए जो है आपके पास था। नेक्स्ट है हमारे पास महावीर स्वामी किस कुल के थे? जो महावीर स्वामी है आपके पास वो कौन से कुल के थे? तो आपके पास जंत्रिकी जो कुल है उससे रिगार्डिंग। नेक्स्ट है हमारे पास संगम साहित्य से निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन तमिल साम्राज्य ज्ञात हुआ? जो संगम साहित्य है आपके पास उससे कौन सा जो है प्राचीन जो तमिल साम्राज्य है वो जो है वो ज्ञात हुआ? चोल, चेरा, पांड्या, तो ये सभी के सभी जो है आपके पास राइट आंसर हैं। सभी के बारे में जो यहाँ से जानकारी जो मिली थी। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास निम्न में से कौन सी पुस्तक एक महाकाव्य शिल्पाधिकरम की अगली कड़ी है आप? ओके, क्या पूछ रहे हैं आपके पास कौन सी जो आपके पास पुस्तक है, यानी निम्न में से कौन सी पुस्तक एक महाकाव्य शिल्पपाधिकरम की जो है आपके पास अगली कड़ी है? इसका राइट आंसर है आपके पास number B Mani Mekalai. Okay, option number B जो आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास पुष्कलावती निम्नलिखित में से किस प्राचीन साम्राज्य की जो है वो आपके पास राजधानी थी? तो आपके पास गांधार की क्या थी आपके राजधानी, किसकी? गांधार की। नेक्स्ट है आपके पास स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र के प्रांतीय राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया था? जो आपके पास स्कंदगुप्त थे उन्होंने सौराष्ट्र के प्रांतीय राज्यपाल के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया था? उन्होंने आपके पास नियुक्त किया था पर्णदत्त को। किसको? पर्णदत्त को। बी जो है आपके पास इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपके पास निम्न में से कौन सा काल काल हर्ष हर्षवर्धन के शासनकाल के लिए जो है नियत किया गया? वो है आपके पास 606 से लेकर 647 तक। और आपको ये जान के हैरानी होगी ये काफ़ी पराक्रमी राजा थे एंड जो ये आपके पास जो अंतिम हिंदू राजा थे, आपके पास अंतिम हिंदू शासक थे जो कि काफ़ी ताकतवर थे, ठीक है, लेकिन अकेले ही थे, इनके जो वंशज है वो इसको आगे नहीं बढ़ा पाए। बी जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है हमारे पास बौद्ध धर्म का निम्न में से कौन सा पाठ सोलह जनपदों के बारे में बताता है? जो आपके पास बौद्ध धर्म है उनका कौन सा पार्ट जो है वो आपको सोलह जनपदों के बारे में वो बताता है? तो कौन सा है आपके पास? ऑप्शन नंबर बी अंगु अंगु नंतर निकाय जो है आपके पास वो आपको सिक्सटीन जनपदों के बारे में वो बताता है। ओके, अशोक महान किस वंश के सम्राट थे? तो आपको पता होगा मौर्य वंश काफ़ी फेमस है। मौर्य वंश के जो आपके पास वो थे वंशज थे। नेक्स्ट है हमारे पास त्रिलिपि लेखन किस प्राचीन सभ्यता का हिस्सा है? जो त्रिलिपि लेखन है, त्रिलिपि ये आपके पास मिस्र की सभ्यता, कहाँ की? मिस्र की। ठीक है, तो इजिप्ट भी आपके पास है, तो मिस्र की क्या है आपके सभ्यता है, मिस्र की। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास, तो ये कल हमने क्वेश्चन कर लिया था कि आपके पास 1399 में जो तैमूर लैंग थे आपके पास, वो नगरकोट के किले के ऊपर आक्रमण क्यों नहीं कर पाए? ठीक है, क्योंकि जो इलाका था ये काफ़ी पहाड़ियों से भरा हुआ था, तो उनकी सेना ने आगे जाने से मना कर दिया और वो भी ऑटोमेटिकली वहाँ से जब वापस चले गए। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश में किस जिले को छोटा काशी के नाम से जो वो जाना जाता है? ये फेमस क्वेश्चन है। छोटा काशी के नाम से आपके पास मंडी को जाना, किसको? मंडी को। निम्न में से कौन से शासक ने जो है गुलेर राज्य की स्थापना की थी? अगेन आपके पास रिपीटेबल क्वेश्चन है आपके पास हरिचंद। ठीक है, हरिचंद, हरिचंद आपके डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास 1620 ईस्वी में किस शासक ने जहांगीर को कांगड़ा किले पर आक्रमण करने में मदद की थी? कल ये किया था हमने, इसका आंसर जो है आप हमें कमेंट करके बताएंगे। कुछ क्वेश्चन मैंने प्रीवियस के एक दो डाले हैं बीच में, ताकि जो है आप भी उनका आंसर हमें बता सकें। ठीक है, ऑप्शन है आपके पास राजा राब, राजा राजरूप, राजा छतर सिंह, राजा मेघ सिंह, राजा जगत सिंह। इसका कमेंट करके आपको हमें आंसर बता। नेक्स्ट है हमारे पास पहाड़ी राज्यों के किस शासन ने औरंगजेब के अध्यादेश की जो है वो अवहेलना। राइट आंसर इज राजा छतर सिंह, ये जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपके पास किस वर्ष अमर सिंह थापा ने कांगड़ा किले को घेरा और तकरीबन चार साल तक जो है उन्होंने यहाँ पे शासन भी किया 1805 में। ठीक है, अमर सिंह थापा थे, इन्होंने 1805 में जो कांगड़ा किले को। नेक्स्ट हमारे पास 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? इजी क्वेश्चन है, अराउंड 82.80 के आसपास, और ये बड़ी है क्योंकि 2001 में जो है आपके पास 66 पॉइंट समथिंग थी आपके पास। ठीक है, ये 2001 का है, अब आपके पास है 2011 का है, अब नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे 2021 का आएगा।
क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले का जो लिंग अनुपात है वो सबसे कम था? वो था आपके पास जो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट थी आपके पास, उसका सबसे कम था आपके, इसका किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का अराउंड 1819 के आसपास था। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना था? आपके पास 123, कितना था आपके पास? 123 प्रति वर्ग किलोमीटर। इससे पहले ये 93 था। प्रेजेंट कर रहा है पॉपुलेशन बढ़ रही। नेक्स्ट है आपके पास किन्नौर जिले के लिए, किन्नौर जिले सॉरी जिले में किए जाने वाले नकाबपोश नृत्य का क्या नाम है? आपने राक्षस नृत्य नाम एक सुना होगा, भी आपके पास है, जिसको आपके पास का जो कॉमन नेम है आपके पास दैट इज छाबो, छाबो, ठीक है। ये जो है आपके पास लामा देवी को समर्पित होता है, जस्ट लाइक पंजाबी भांगड़ा जो है आपके पास एक किया जाता है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में, इसमें जो है मुखौटा पहन लेते हैं एंड मुखौटा पहन के जो है जैसे राक्षसों वाला मुखौटा होता है तो इसलिए इसको आपके पास राक्षस नृत्य के नाम से भी इसको जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन 41, ये साइकोलॉजी के क्वेश्चन है हमारे पास। फर्स्ट है हमारे पास where the word psychology does came from. क्या कहता है जो साइकोलॉजी है वो कहाँ से आई है वर्ड? देखिए ग्रीक वर्ड है, सभी को पता है, ठीक है। कौन से ग्रीक वर्ड है आपके पास, जो कि आपके पास साइको प्लस लोगस से निकला है, साइकी प्लस लोगस से। साइकी यानी दैट इज लाइफ, सोल या माइंड को आपके पास रिप्रेजेंट करता है। वहीं पे जो लोगस है वो आपके पास रिप्रेजेंट करता है द स्टडी ऑफ, इस चीज़ को द स्टडी ऑफ, यानी study of mind, study of mind या आपके पास स्टडी ऑफ सोल, ठीक है। तो ये राइट आंसर है आपके पास दैट इज अ ग्रीक। 42 है हमारे पास psychology is said to be scientific study of dash and and dash dash. देखिए हमने अभी बात की माइंड की बात करें, दोनों चीज़ें माइंड से रिगार्डिंग होनी चाहिए। फिजिकल स्टेट ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा, इलनेस हेल्थ भी यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ये नन ऑफ द अबव हो सकता है। तो इसका राइट आंसर है बिहेवियर एंड मेंटल प्रोसेसेस, ठीक है, study of behaviour and mental processes. Who is the father of experimental psychology? Experimental psychology के जो फादर हैं वो कौन है आपके पास? विलियम, ओके, विलियम वुंट जो है आपके पास क्या है, एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी के फादर हैं। नेक्स्ट है आपके पास which of the following part of the brain send signals यानी alert to the higher centre in response to incoming message. Right answer is option number B, hippo.
कैंपस, ठीक है, हिप्पो कैंपस। एक्चुअली जो आपके पास हिप्पो कैंपस वर्ड है ये आपके पास आपके माइंड से रिगार्डिंग है, जो कि रिप्रेजेंट कर, जैसे दो वर्ड से बना हिप्पो एंड कैंपस, ठीक है। जो हिप्पो वर्ड है वो हॉर्स को रिप्रेजेंट करता है और जो कैंपस वर्ड है आपके पास वो समंदर को जो है वो रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। यानी सी ऑफ, या आप कह सकते हो कि हॉर्स सी या सी ऑफ हॉर्स, इस तरह से आपके पास रिप्रेजेंट होता है। तो हिप्पो कैंपस जो है आपके पास वो इस चीज़ को क्या करता है, सेंड करता है, ठीक है, हमारे ब्रेन का जो पार्ट है। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is an example of negative attitude toward peoples. आपका जो क्या पूछ रहा है, which of the following is an example of negative attitude toward peoples. Right answer is prejudge. किसी को भी बिना जाने पहचाने अगर आप जज करोगे, यानी उनको जानने से पहले ही आपने उनको जज कर लिया है, तो वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है आपके पास, नेगेटिव एटीट्यूड टुवर्ड्स, यानी वो नेगेटिव रिइंफोर्समेंट आप कह सकते हैं, नॉट रिइंफोर्समेंट लेकिन नेगेटिव एटीट्यूड है वो। नेक्स्ट है आपके पास which of the following part of the brain is responsible for transferring short term memory to long term memory. कौन सा हमारे ब्रेन का पार्ट है जो कि हमारी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है उसको वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में जो है वो कन्वर्ट करता है। One minute students, this is 44। Okay, uh, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। uh, इसका जो राइट आंसर होगा ना, हिप्पो कैंपस जो है वो आपकी मेमोरी से रिगार्डिंग है, ठीक है, मेमोरी से। सी ऑफ हॉर्स आपको मेमोरी को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, ये मेमोरी से रिगार्डिंग है, किससे, मेमोरी से रिगार्डिंग, क्लियर, ये मेमोरी से रिगार्डिंग है, इसको आप शॉर्ट टर्म मेमोरी वाली फॉर्म में जो है वो यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। तो ये 46 का राइट आंसर है। इसका जो राइट आंसर है वो है आपके पास रेक्टेंगुलर फॉर्मेशन, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या है आपके पास, रेक्टेंगुलर फॉर्मेशन। तो आप करेक्ट कर लीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा आपके पास, रेक्टेंगुलर फॉर्मेशन। ओके, तो आप करेक्ट कर लीजिएगा, राइट आंसर है रेक्टेंगुलर फॉर्मेशन। ओके, एंड इसका आंसर है आपके पास हिप्पोकैम्पस, क्योंकि आपकी क्या करता है, ट्रांसफ़र करता है शॉर्ट टर्म मेमोरी को टू लॉन्ग टर्म मेमोरी में। इसका राइट आंसर होगा आपके पास हिप्पोकैम्पस। नेक्स्ट है आपके पास different people often react differently to same situation. In psychology it is referred to as, क्या कह रहा है, जो लोग हैं वो डिफरेंट सिचुएशन में डिफरेंट तरह से बिहेव करते हैं।
हर एक पर्सन का अलग अलग बिहेवियर होता है अलग अलग सिचुएशंस में। वो किस चीज़ को आपके पास रिप्रेजेंट करता है? वो आपके पास इंडिविजुअल <coughs> डिफरेंसेस को आपके पास वो रिप्रेजेंट करता है। तो सेकंड आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ आपके पास एक स्टेटमेंट ही है, ये आपके पास किसने कहा था? Knowledge is acquired through learning and experience. आपके पास कौन से ग्रीक फिलोसफर थे जो कि ये मानते थे कि नॉलेज जो है वो एक्वायर होती है कहाँ से? लर्निंग एंड एक्सपीरियंस के थ्रू। तो कौन मानते थे आपके पास? जो अरिस्टोटल थे वो आपके पास इस चीज़ को मानते थे। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is another term of reinforcement. कौन सी चीज़ है वो अदर टर्म है रीइंफोर्समेंट की? वो है आपके पास रिवॉर्ड। रिवॉर्ड भी आपके पास एक अनदर टर्म होती है रीइंफोर्समेंट की। Okay, peoples lost their touch with reality when they are, जब भी कोई पर्सन आपके पास साइकोटिक हो जाता है वो रियलिटी के साथ जो अपने टच को भूल जाता है, यानी जो ट्रू बिलीव्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और वो ऐसे बिलीव्स के ऊपर विश्वास करना कोशिश करता है या उसमें चला जाता है जो फॉल्स होते हैं, टोटली फॉल्स सिग्नल। ठीक है, इसको आपके पास फॉल्स बिलीव करके रिप्रेजेंट करते हैं, फॉल्स सिग्नल करके रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, फॉल्स साउंड करके रिप्रेजेंट करते हैं, यानी वो गलत डायरेक्शन की तरफ मूव कर जाता है। वैसे लोग जो कि रियलिटी के साथ क्या कर चुके हैं, अपना नाता तोड़ चुके हैं या उसको छोड़ चुके हैं या उसके टच में नहीं है, उसको साइकोटिक करके जो है हम रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आज का सेशन हो रहा है ख़त्म। आई होप आपको क्वेश्चन हेल्पफुल लगे होंगे और काफ़ी ज़्यादा आपको पेपर्स में भी इनसे हेल्प मिलेगी और साथ साथ में अपने नोट्स एंड सेल्फ स्टडी आप करते रहिए। एंड मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.